नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं कब है Shravan Putrada Ekadashi व्रत, जाने क्यों रखा जाता है ये व्रत और क्या है विधि। प्यारे दोस्तों, हिंदू धर्म में Ekadashi व्रत का बड़ा ही महत्व बताया जाता है। इस व्रत में भगवान विष्णु की आराधना की जाती है। श्रावण मास में आने वाली Putrada Ekadashi का व्रत रखने से संतान सुख की प्राप्ति हो और संतान संबंधी सभी समस्याओं का निवारण होने की मान्यता है। इस साल ये व्रत 30 जुलाई को रखा जाएगा। दूसरा Putrada Ekadashi व्रत पौष माह में भी रखा जाता है। Putrada Ekadashi व्रत की दक्षिण भारत में विशेष महत्वता है। मान्यता है कि इस व्रत को करने से वाजपेयी यज्ञ के बराबर पुण्य फल की प्राप्ति होती है और संतान संबंधी कष्ट दूर हो जाते हैं। कहा यह भी जाता है कि जो निसंतान दंपति अगर पूरे तन मन से इस व्रत को करे तो उन्हें संतान सुख अवश्य प्राप्त होता है। साथ ही इस व्रत को लेकर यह भी प्रचलित है कि जो कोई Putrada Ekadashi व्रत कथा पढ़ता है या फिर सुनता है उसे स्वर्ग की प्राप्ति होती है। अब हम आपको बताने जा रहे हैं पूजा मुहूर्त। पंचांग अनुसार Putrada Ekadashi व्रत 30 जुलाई को रखा जाएगा। व्रत का पारण 31 जुलाई को सुबह पांच बजकर बयालीस मिनट से नौ बजकर चौबीस मिनट तक किया जा सकता है। पारण तिथि के दिन द्वादशी समाप्त होने का समय दस बजकर बयालीस मिनट है। Ekadashi तिथि का प्रारंभ 30 जुलाई को एक बजकर सोलह मिनट से होगा और इसकी समाप्ति 30 जुलाई को ग्यारह बजकर उनचास मिनट पर होगी। व्रत विधि इस प्रकार से है। Ekadashi व्रत निर्जला और जल के साथ भी किया जाता है। इसके अलावा ये व्रत फलाहार के साथ भी किया जा सकता है। व्रत रखने वालों को दसवीं की तिथि से ही सात्विक आहार खाना चाहिए। ब्रह्मचर्य के नियमों का पालन भी करना चाहिए। व्रत के दिन सुबह स्नान कर व्रत का संकल्प लें और भगवान विष्णु की पूजा करें। रात में भजन कीर्तन करते हुए जगे रहें। उसके बाद द्वादशी के दिन के सूर्योदय के बाद शुभ मुहूर्त में एक बार फिर से विष्णु जी की पूजा करें। फिर किसी भूखे व्यक्ति या ब्राह्मणों को भोजन कराएं। इसके बाद अपना व्रत खोलें। व्रत वाले दिन सुबह जल्दी उठकर भगवान विष्णु का स्मरण करें। फिर स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। घर के मंदिर में श्री हरि विष्णु की मूर्ति के सामने दीपक जलाएं और व्रत का संकल्प लें। आप भगवान विष्णु को नैवेद्य और फलों का भोग लगाएं। विष्णु पूजा में तुलसी का प्रयोग जरूर करें। श्री हरि विष्णु को धूप दीप दिखाकर विधिवत पूजा करें और आरती उतारें। पूरे दिन निराहार रहें।
शाम के समय पूजा कर कथा सुनने के बाद फलाहार ग्रहण करें। रात्रि के समय जागरण करते हुए भजन कीर्तन करें। अगले दिन द्वादश तिथि को ब्राह्मणों को खाना खिलाएं और यथा सामर्थ्य दान दें। अंत में खुद भी भोजन ग्रहण कर व्रत खोलें। अब हम आपको बताने जा रहे हैं Putrada Ekadashi व्रत की जो प्राचीन कथा है वो क्या है। प्राचीन काल में महिष्मती नगरी में महीजीत नामक राजा राज्य करता था। राजा धर्मात्मा, शांति प्रिय तथा दानी होने पर भी निसंतान था। राजा ने एक बार ऋषियों को बुलाकर संतान प्राप्ति का उपाय पूछा। परम ज्ञानी लोमस ऋषि ने बताया कि आपने पिछले जन्म में सावन की Ekadashi को अपने तालाब से प्यासी गाय को पानी नहीं पीने दिया था। उसी के परिणाम स्वरूप आप अभी तक निसंतान हैं। आप श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की Ekadashi का नियम पूर्वक व्रत रखिए तथा रात्रि जागरण कीजिए। इसे तुम्हें पुत्र रत्न अवश्य प्राप्त होगा। ऋषि की आज्ञानुसार राजा रानी ने Ekadashi का व्रत किया और उन्हें पुत्र रत्न प्राप्त हुआ।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।